दोस्तों राज कुंदरा से जब एक एक्टिस ने रिक्वेस्ट की कि प्लीज मेरे साथ ऐसा मत करो तब राज कुंदरा ने न सरफ इस एक्टिस को चुप कराया बलकि ये भी चुनाती दे दे कि तुझे जो करना है कर ले मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता तो कुछ इस तरह क एक्टिटूट था राज कुंदरा का हाली में राज कुंदरा जब कोट की हेरेंग के लिए गए तब उनके चेहरे से ये तेवर ये एक्टिटूट गायब नजर आया इनफेक्ट उन्होंने मीडिया से नजरें भी नहीं मिलाई उनका सिर जुका हुआ नजर आया था लेकि पूनम पांडे ने हाले में एक और इंटर्व्यू दिया है जिसमें उन्होंने राज को लेकर विस्पोटक खुला से किये हैं आपको बता दें कि राज कुंद्रा की एक कंपनी थी आमस्प्राइम उसने पूनम पांडे की एक एप पनाई थी और उस एप को भी आमस्प्राइ को कई emails कि कि उनका जो personal stuff है उस एप के लिए वो लीक हो रहा है दूसरी website पर बाद में पूनम पांडे को पता चला कि जिस दूसरी एप पर ये लीक हो रहा है वो राज की ही है hot shots तो इस पर पूनम पांडे ने email लिखकर कहा कि इतने से पैसे कमाने के लिए तुम इस तरह की नीच हरकत कैसे कर सकते हो पूनम पांडे ने ये भी कहा कि मेरा content तुरन थटा और नहीं तो तुम्हारे साथ मेरा जो contract है वो में terminate कर दूंगी और तुम्हारे खिलाफ legal action लोगी इस legal action की बात पर पूनम पांडे को जवाब मिला कि तुझे जो करना है कर ले legal action लेना है तो ले ले यू आर मोस्ट वेलकम और ये जवाब राज की टीम के किसी member ने नहीं दोस्तों बलकि खुद राज कुंदरा ने दिया था पूनम पांडे ने कहा कि इन लोगों के साथ contract sign करने के एक ही महीन में इन लोगों ने मेरे साथ इतना बड़ा fraud कर दिया था इन लोगों के साथ काम करना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी ये बहुत fraud लोग हैं इन्होंने मेरी जिन्दगी की परसनल चीजें दुनिया के सामने खोल कर रख दी मुझे बहुत ट्रामा से गुजरना पड़ा पूनम पांडे ने ये भी कहा कि मुझसे बहुत बड़ी गलती तब हुई जब मैंने अपने पासपोर्ट और परसनल क्रिडेंशल राज की टीम के साथ शेयर कर दिये थे जब पूनम पांडे ने राज की टीम के साथ ये कॉंट्रेक्ट साइन करने से मना कर दिया था तो राज की टीम ने पूनम पांडे को ये भी धमकी दे दी थी कि तुम्हें पैसे नहीं देंगे जब तक तुम ये contract sign नहीं करोगी लेकिन पूनम पांडे ने उनके सामने जुकने से इंकार कर दिया पूनम पांडे के पास और भी काम था इकलाथर राज ऐसा शक्स नहीं था जो पूनम पांडे को industry में काम दे रहा था और पूनम पांडे कहती हैं कि यहीं वो कारण है कि राज न मुझे प्रशराइस कर पाया, न मुझे पर दबाव बना पाया ये लोग अपने आपको समझते क्या हैं इन्होंने मेरी परसनल स्पेस को पबलिक करके रख दिया तो कुछ इस तरह के इलजाम एक बर फिर से पूनम पांडे राज पर लगाती नज़र आई हैं आपको एक बर फिर याद दिला दे दोस्तों की ये 2019 में पूनम पांडे ने राज कुंदरा पर प्रॉट का ये केस किया था जिसके बादी आगे की तप्तीश में राज के काले कारना में सामने आये और आज ये घटिया आदमी पूरी तरह से एक्सपोज हो चुका है और सलाख इसके साथ इस तरह का बरताव करता है मनमानी करता है प्रॉट करता है और इन्हीं पैसों से ये अपने बीवी अपने बच्चों के शौक पुरे करता है थू है ऐसे आदमी